नमस्ते, आप सबका welcome है Simran Ki Rasoi में।
आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही मज़ेदार टेस्टी से सर्दियों के लिए ख़ास एकदम बढ़िया वाले methi Payaj ke paratha। आपने मेथी के पराठे तो खाए होंगे, उसके थेपले भी खाए होंगे, पर ये पराठा आप दही या अचार के साथ ले सकते हैं या चाय वगैरह के साथ, बहुत ही बढ़िया लगता है। ताज़ी ताज़ी मेथी ले लीजिए, सर्दियों में बहुत अच्छी होती है मेथी खाना। ऐसे पानी से अच्छे से वॉश कर लेना, इसे साफ़ कर लेना और उसके बाद इसे एकदम बारीक बारीक काट लेना। बारीक बारीक काटने के बाद ना इसे मैं फिर से पानी से अच्छे से वॉश कर रही हूँ। जो भी हरी पत्ते की सब्जियाँ हैं उसे आपको पानी से खूब अच्छे से वॉश करना है। उसके बाद इसका अच्छे से पानी निकाल लेना है ताकि पराठा बेलने में तकलीफ़ ना हो। तो देखिए अच्छे से पानी मैंने निकाल लिया, अब इसे एक बाउल में डाल दिया है। साथ ही साथ इसके अंदर एक बारीक कटा हुआ प्याज, दो बारीक कटे हरी मिर्ची, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, चौथाई चम्मच जीरा, स्वाद के अनुसार नमक और इन सभी चीज़ों को हाथों की मदद से ही अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से मिला लिया है। अब ये जो पराठा है इसके लिए हम आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया है, छन्नी ले लिया और इसमें मैं डाल रही हूँ दो से तीन कप गेहूँ का आटा। इस तरीके से ग्लास की मदद से छानेंगे ना तो आटा बाहर नहीं गिरेगा, जिस बर्तन में आपको छानना है उसमें ही गिरेगा। तो ये ट्रिक थी, ज़रूर अपनाइएगा। स्वाद के अनुसार नमक डालकर थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर जो ये मेथी के, methi Payaj ke paratha हैं ना, इसके लिए जो आटा गूंदना है वो ना ही ज़्यादा सख्त होना चाहिए और ना ही ज़्यादा नरम। मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालना। जैसे ही आटा आप गूंद ले तो इस पर थोड़ा सा तेल या फिर घी, दोनों में से कोई एक चीज़ लगाकर बिल्कुल थोड़ी सी आटे को खूब अच्छे से मसल लेना और इसमें से मीडियम साइज़ की लोई निकाल लेना। इसे चकले पर रखकर दोनों तरफ आपको सूखा गेहूँ का आटा छिड़कना है और इसे बेलना है। देखो रोटी और पराठे में एक ही फ़र्क होता है कि रोटी पतली होती है और पराठा थोड़ा सा मोटा होता है। तो लोई बड़ी लेना और मोटी रोटी बेलना, बीच में खूब सारी स्टफिंग डाल देना जितनी आपको पसंद है और जितनी आपको बेलने में भी तकलीफ़ ना हो। अच्छे से इसे फिर से पैक कर लेना। उसके बाद फिर से सूखा गेहूँ का आटा छिड़क कर इसे आपको बेलना है। जैसे कि मैंने आपको कहा कि इसे ज़्यादा पतला करने की कोशिश ना करें, थोड़ा सा तो मोटा रहेगा ही। और मेथी का पानी अच्छे से निकाल लेना ताकि आपको तकलीफ़ ना हो। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पराठे को बेल लिया है। तवे पर आप चाहे तो तेल डाल सकते हैं, घी डाल सकते हैं या फिर मक्खन, जिसमें आपको पराठा पसंद है ना वही चीज़ आप लगाकर पराठे को खूब अच्छे से सेक लेना। तो मैंने थोड़ा सा पहले तेल डाल दिया, फिर पराठे को डाला। अब दोनों तरफ थोड़ा-थोड़ा तेल लगाते जाएँगे या फिर घी या फिर मक्खन, और इसे अच्छे से सेक लेंगे। देखो अब ये पराठा थोड़ा सा मोटा है तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसे खूब अच्छे से सेकना है। अगर हल्का सा भी कच्चा रह गया तो पेट में तो दर्द हो सकता है और खाने में भी अच्छा नहीं लग सकता है, इसलिए खूब अच्छे से सेक लीजिए। बनकर तैयार है ये बहुत ही बढ़िया से methi Payaj ke paratha. एकदम ठंडी में इसे धूप में बैठकर दही के साथ लो या फिर चार के साथ या चाय के साथ। सच बता रही हूँ, इतना मज़ा आ जाएगा ना। हेल्दी है, टेस्टी है, तो एक बार तो इसे बनाइए, बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.